आज हम लोग अभिवेक्ति और माध्यम श्रिंखला के दूसरे अध्याय पर चर्चा करेंगे जिसमें पत्रकारिता के विविद आयामों पर चर्चा करेंगे इससे पहले हम जनसंचार माध्यमों पर चर्चा कर चुके हैं जनसंचार माध्यमों के कितने रूप हैं और भारत में इसकी शुरुआत कब से हुई रेडियो की शुरुआत कब से हुई टेलेविजन की शुरुआत कब से हुई इंटरनेट के क्या भूमिकाएं हैं इन सारी भ हम लोग पत्रकारिता के बिविद आयामों पर चर्चा करेंगे मार्शल मैकलुहान का नाम आप सब ने सुना होगा आप सब जानते हैं जिन्होंने कहा है कि माध्यम ही संदेश है बहुत से माध्यमों से लगतार आप रूबरू हो रहे हैं और रूबरू होते हुए आप लगतार समझ भी रहोंगे इस बात को कि वो माध्यम कैसे सीधे आप से बतियाते हैं सीधे आप से बात करते हैं तो बहुत सी चीजे जो लगतार आप देख और सुन रहे हैं उन ही पर हम चर्चा करेंगे लेकिन उनके नाम क्या है उनकी भूमिकाएं क्या है वो कौन करते हैं उन लोगों पर हम चर्चा करेंगे सबसे पहले हम आप से बात करते हैं कि इसके अंतरगत किन-किन बिंदूओं पर हम चर्चा करेंगे जैसे पत्रकारिता क्या है इस पर हम चर्चा करेंगे, समाचार क्या है, समाचार की कुछ परिभाशाएं आपको बताने की कोशिश करेंगे, समाचार के तत्तों पर चर्चा करेंगे, समपादन क्या है उस पर भी चर्चा करेंगे, समपादन के सिध्धानतों की बात भी थोड चर्चा करने वाले हैं और यह लगातार आप अकबारों में देखते होंगे, आप इनको पढ़कर के समझ पा रहे होंगे, कि हम काफी हद तक print medium को ही ध्यान मे रखकर के बात कर रहे हैं, यानि अखबारों को ध्यान मे रखकर के बातें कर रहे हैं, भीच बीच में जरूर हम electronic media की बात करेंगे लेकिन मुख्य रूप से हम जो चर्चा करेंगे वह अख़बारों को ध्यान में रख करके करेंगे पत्रकारिता के बहुत से प्रकार हैं उन पर भी चर्चा करेंगे खोजपरक पत्रकारिता विशेशी के पत्रकारिता वाच्डॉक पत्रकारिता एड्वोकेस किसी चल्चा करेंगे तो आए हम शुरू करते हैं सबसे पहले तो हम इस पर चल्चा करते हैं कि जैसे अगर मैं आप से कहूं कि आप जब किसी से मिलते हैं अभी इन दिनों जो बहुत दिनों से आप घरों में कैद हैं इस दोरान जब किसी से बातें करते होंगे तो क्या बाते आप हमेशा सोचते हैं कि उसके बारे में जाने, उसके आसपास क्या हो रहा है, वह भी जाने, वह सुने, आपको ध्यान होगा कि आपकी दादी, आपकी माँ और आपके पिता, कई बार चिठियां, आज की जमाने में लोग चिठियां उस तरह से नहीं लिख रहे हैं, लेकिन क लेकिन अब जानने की जरूरत है कि केवल समचार क्या उसको हम मानेंगे, क्या समचार की दुनिया में, क्या पत्रकारिता की दुनिया में उसे समचार माना जाता है, और नहीं माना जाता है, इन बातों पर भी हम लोग चर्चा करेंगे, तो सबसे पहले एक नजर डाल लेते हैं कि पत्रकारिता का संबंध अगर ध्यान से देखें तो पत्रकारिता का संबंध सुचनाओं को संकलित और संपादित करके आम पाठकों तक पहुंचाना है लेकिन हर सुचना समचार नहीं है पत्रकार कुछ ही घटनाओं समस्याओं और विचाराओं को समाचार के रूप मे प्रस्तुत करते हैं किसी घटना के समाचार बनने के लिए क्या-क्या जरूरी है उसमें नवीनता जरूरी है उसमें जनता की रुची जरूरी है निकटता जरूरी है जनता उससे जुड़ी हुई हो प्रभाव जनता पर उसका क्या पढ़ने वाला है यह भी जरूरी है इन तत के प्जाचाई का होना थीख थीख होना बहुत ज़रूरी है वस्तु परक्षिता होना भी बहुत ज़रूरी है इन शारे सिध्धानतों को हमें ध्यान में रखना चाहिए अपनी विश्वस्ansonियता अगर अरजित करनी है किसी भी शेतर में पत्रकारिता के शेतर में यह बहुत जरूरी है यही कारण है कि बहुत स्य अख़वार अपनी विश्वसनियता खो देते हैं लेकिन पत्रकारिता का संबंध केवल समचारों से नहीं है उसमें संपादिकिय का प्रिष्ठ होता है आप देखते होंगे कि उस जो पहला जो दूसरा प्रिष्ठ होता है जिसमें संपाद की लिखा जाता है उस पर बहुत से लेख भी होते हैं और सामईक लेख होते हैं और उसके जो विशेश जानकार होते हैं उन जानकार लोगों से उन विशेश अग्यों स उसे लिखवाया जाता है, कुछ पत्र भी होते हैं उसमें, उसमें कार्टून को ना भी होता है, आप देखते होंगे, फोटो भी होते हैं, बहुत से चीजें होती हैं, इन सारी चीजें पर हम आगे चल्चा करेंगे, चलिए हम जानते हैं कि पहले तो पत्रकारिता है क्या, साहिता करती है पत्रकारिता, यानि सुचनाय तो हमारे पास बहुत सी है, लेकिन हम जो उनको तै करें, कैसे उसको लगाएं, कैसे लिखें, कैसे संपाधित करें, इन में पत्रकारिता हमारी साहिता करती है, थोड़ी सी हम चर्चा करते हैं कि समाचार क्या है, समाचार जानने वाली हर सुचना समाचार का रूप धारण कर लेती है किसी घटना की रिपोर्ट ही समाचार है समाचार जल्दी में लिखा गया इतिहास है यहां मैंने चार बातें आप से की और यह चारों बातें जरूरी नहीं है कि आपको ठीक लग रही हो आप खुद सोच कर देखिए, हर बिंदू पर सोच कर देखिए और हर बिंदू पर चर्चा करके देखिए और जो आप पढ़ते हैं अख़बारों में उन पढ़े हुओ को उसके मिलान करके देखिए और जानने की कोशिश करिए कि सचमुच क्या समचार में ये सारी विशिष्टाइं दिखाई पड़ती है या नहीं दिखाई पड़ती है इन सब पर कहीं न कहीं हम लोगों को चर्चा करने की जरूरत है अब मैं थोड़ी से आपसे बात कर लेती हूँ अगर इसकी परिभाशा देनी की कोशिश की जाए तो दो लाइनों में, दो वाक्यों में क्या परिभाशा हम लोग दे सकते हैं समचार किसी भी ऐसी ताजा घटना, विचार या समस्या की रिपोर्ट है जिसमें अधिक से अधिक लोगों की रुची हो और जिसका अधिक से अधिक लोगों पर प्रभाव पर रहा हूँ मैंने पहले ही आपसे बात की थी, कि जब आप किसी से मिलते हैं तो आप पूछते हैं कि आप सका समचार क्या है, आपका हाल चाल क्या है यानि एक सहज जिग्यासा हमारे मन में होती ही है यह जानने की कि आप कैसे हैं और आपके आसपास कैसा सब कुछ चल रहा है इस सहज जिग्यासा ने ही शुरुआत की पतरकारी था की क्योंकि हम जानना चाहते हैं कि हमारे आसपास हमारे समाज में क्या कुछ हो रहा है पिर हमारी दाइरा बढ़ता चला जाता है कि वह लास पास तक नहीं बलकि हम दूर दूर तक भी जानना चाहते हैं जिसमें हमारी रुची होती है जिससे कहीं न कहीं हम प्रभावित हो रहे हो जिससे कहीं न कहीं हमारा देश प्रभावित हो रहा हो ऐसी चीजों को ऐसी बातो लेकिन और किसी की इसमें रूची नहीं है, जबकि हमने परिभाशा में कहा कि जो बड़े वर्ग तक जाती है, यानि जिसका पाठक वर्ग जिससे प्रभावित हो बहुत दूर तक, तो इसका मतलब यह हुआ कि जो हम बातचित करते हैं, हम समाचार पूछते हैं, वो समाचार नहीं आएगा पत्रकारिता के समाचार के अंतरगत, तो यह बहुत जरूरी है कि हम उसका दाइरा जब बढ़ाते हैं, तो उनमें कौन-कौन सी विश्यस्ताइं होती हैं, उनको भी जानने की कोशिश करें, अब इसके इन सारी बातचित से जो इतनी थोड़ी सी भूमिका मै ने आपसे चर्चा की, थोड़ी सी बिंदों पर चर्चा की, इससे आप इतना तो जान गये होंगे कि समाचार है क्या, सूचना समाचार नहीं है, यानि हर सूचना समाचार नहीं है, मैं किसी से कोई बात कहने जा रही हूँ, तो हर घटना, हर सूचना जो दूँ आपको वो रखेंगी इसलिए हर सूचना समाचार नहीं हो सकती है यानि हर सूचना समाचार माध्य में प्रकाशित या प्रसारित नहीं कि जा सकती है ऐसा क्यों है आखिर हर घटना समाचार क्यों नहीं है वह हर बात समाचार क्यों नहीं है जिसके बारे में हमें पहले से जानकारी नहीं हैं या जिसके बारे में लोगों को जानना चाहिए या फिर समाचार वही है जिसे एक पत्रकार समाचार बताता है समाचार किसी भी ऐसी ताज़ा घटना विचार या समस्या की रिपोर्ट है जिसमें अधिक से अधिक लोगों की रुची अब ये सारी बातें जो हमने आपसे की इससे आपके मन में ख्याल आ रहा होगा कि आखिर फिर समाचार किसे कहेंगे क्यों वो समाचार महत्पुन होगा ये सारी बातें हम इसलिए कर रहे हैं कि जब आप कोई खबर पढ़ते हैं जब कोई आफ ख़बर सुनते हैं तो आप जरूर इन बातों पर ध्यान देजिएगा और भार्षा पर भी ध्यान देजिएगा दर声ल हिंदी भार्षा का इससे क्या संबंद मनता है इस पर भी हमें संबंद जोड़ते चले जाना चाहिए क्यों हमें इस भाषा के लिए किस ओर कौन-कौन सी विशिष्टाओं को जानने की जरुवत केवल ग्रैमर से नहीं काम चलेगा, केवल व्याकरण से काम नहीं चलेगा समाचार के तत्वों पर हम लोग थोड़ी सी जब बात करने चलें तो इससे पहले जान लें कि समाचार से दरसल भाषा का क्या सम्मद है आप सब जानते हैं कि भाषा में लिखा जाता है और हिंदी भाषा का भी एक अपना महत तो है लेकिन हिंदी भाषा के जब विशिष्टाओं पर हम लोग बात करते हैं तो अक्सर होता क्या है कि हम व्याकरण पर सिर्फ बात करते हैं लेकिन नहीं यह जानना बहुत जरूरी है कि किन किन शेत्रों में वह भाषा प्रयोग की जा रही है अगर मीडिया के शेत्र में वह भाषा प्रयोग की जा रही है तो जाहिर है उसके दाइरे में पूरा समाज आएगा देश आएगा कई राज्य आएंगे और भी बहुत कुछ आता चला जाएगा खेल की दुनिया आएगी फिल्मों की दुनिया आएगी तो उससे जुड़ी हुई भाशा भी माइने रखेगी चलिए अब हम शुरू करते हैं ये जानना कि इनके तत्तों को थोड़ा सा जो हमने बीचर्चा की थी अगर हम पहले तत्तों पर आजाते हैं नवीनता अब सवाल ये है कि अख़बारों के लिए समचारों के लिए नवीनता बहुत जरूरी चीज है आप सब जानते है कि कल का हवार आज आप नहीं पढ़ते हैं आज का अख़बार ही चाहिए यानि 24 गंटे क समाचार भी हमारे पास आने लगे हैं, बहुत से ऐसे साधन हो चुके हैं, बहुत से ऐसे माध्यम हो चुके हैं, जैसे आप इंटरनेट के जरीए तुरंत-तुरंत के समाचार भी आप जान लेते हैं, यानि हर पुराने समाचार को वो दोराते भी रहते हैं, वो हो रहा है, ले यह उन पर समचा लिखा जाए अब सवाल यह उठता है कि यानि रात की जो बारा बजे तक के ख़बर थी वो तो उसमें आ जाए अगले दिन वो नहीं होगी अब दूसरा एक सवाल उठता है जब मैंने आप से बात कि कि नवीनता इसके लिए बहुत महत्वण है अब सवाल य हगी है तो एक लिए अब दूसरे अब था रहा है कि हम जल्दी से जल्D नवीनता यानि सबसे नई खबर हम दे दें यह जो एक प्रतिस्ट पर्धा या कह सकते हैं प्रतियोगिता कह सकते हैं ऑ क्ष सकते हैं इस बहुत परदा यह नहीं कर पा रहे हैं कई बार होता क्या है कि Noweenta के चकर में हम अपने पहले छाप देते थे अर और लिख क्या देते हैं कि सुरोत से विश्वस्त सुत्रों से यह पता चला है यारनि अख़गार को हमने उसकी तथ्यों को नहीं जाचने की कोशिश की और हम ने लिख दिया विश्वस होती है तो Headlines में क्या होता है कि बाकाइदा एक खबर होती है और खबर के आगे question mark लगा होता है प्रश्ण चिन्ह लगा होता है तो जब हम अख़बार की वो खबर पढ़ते हैं तो question mark की और या प्रश्ण चिन्ह की और हमारा ध्यान नहीं जाता है और हमें लगता है कि यही question mark पर हमारा ध्यान नहीं गया और हमने माल लिया कि कोरोना का टिका तैयार अंदर जब हम पढ़ेंगे तब जाकर के पता चलेगा कि ऐसे प्रयास हो रहे हैं कुछ लोगों ने दावे किये हैं और उन दावों को सुरोतों के आधार पर सूत्रों के आधार पर विश्वस्त स दे दिया गया दरहसल इसमें चो की जनता की रुची होती है तो आगे हम इस पर भी चिर्चा करेंगे इस कारण से ऐसा हो रहा है लेकिन सवाल यह है कि हमें इस बात को ध्यान रखना चाहिए कि हम क्या करने जा रहे हैं हम क्या कर रहे हैं किसके भावनाओं से खिलवाड कर यह क्या कर रहे हैं यह आपको देखने की जरूरत होगी अब दूसरे टॉपिक पर आ जाते हैं निकटता अब अगर दूसरी बात करें कि हम जो समाचार पढ़ते हैं सुनते हैं हमेशा ध्यान इस ओर होना चाहिए कि भाई उससे हमारा संबंध कितना है यानि आप जब भी क बार का समाचार को पढ़ते हैं तो आपका ध्यान जरूर उससर जाता होगा कि मुझे उससे क्या मिलेगा यानि आपके लिए वो कितना महत्यपुन है आपके परिवार के लिए कितना महत्यपुन है आपके समाज के लिए कितना महत्यपुन है आपके भाशा भाशियों के लि तो निकटता का होना बहुत जरूरी है, ध्यान दीजेगा आप, तीसरी बात प्रभाव, अब सवाल ये है कि आप के उपर कितना प्रभाव पढ़ता है उसका, ये भी बात है, मैंने अभी निकटता की बात की, सवाल ये है कि कैसा प्रभाव पढ़ता है उस खबर का, ये भी जरूरी है, क्या आप सकारात्मग धंग से ले रहे हैं, हम जनता की रुचियों को समझने की कोशिश करते हैं, हर अख़बार जनता की रुचियों को समझने की कोशिश करते हैं, और उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, यह भी देखने की कोशिश करता है, और इसलिए कई बार हमारे पास ख़बरें इस तरह से आती हैं अब अगली बात कर लें जनरुची जनता की रुची किन चीजों में है ये भी बहुत जरूरी है लेकिन ध्यान रखिए कि जनता की रुची एक जैसी नहीं होती है हमेशा गतिशील होती है बदलती रहती है एक जैसी रुची कभी भी नहीं दिखाई पड़ेगी उसका नतीजा ये हो रहा है कि अख़वार वालों को मीडिया को लगातारिया भी कोशिश करनी होती है कि जनता की रुची के साथ हुआ भी कहीं न कहीं दोड़ अपनी लगा सके जनता किस ओर जा रही है अब सवाल ये उठता है कि क्या ये सिर्फ म मीडिया का ये काम है कि जनता की रुची को बनाये जनता की रुचियों को बनाना भी मीडिया का काम है जो हम पहले अध्याय में चर्चा कर भी चुके हैं कि जनता की रुचियों को बनाया जाना केवल यह नहीं कि जनता की मांग क्या है जनता चाहती क्या है मातरिये नहीं ब सुद्रड देश बनाने के लिए कौन सी खबरों पर हमें जोड देना चाहिए ये भी मीडिया का की भूमी का है जरूरत है अब सवाल उठता है तकराव या संगर जिसको हम लोग कहते हैं आप देखते होंगे ब्रेकिंग न्यूज तुरंत एक उपर से एक ब्रेकिंग न्यू पर आ जाते हैं बेपक्षी दल ने कहा या यह भी कहा जाए कि एवियम की चोरी हुई ये खबर अगर लगा दिया जाए कि चुनाओं के दौर में याद करिए कि कई बार ऐसी खबरें आती हैं कि एवियम की चोरी हुई हमने तुरंत ये ब्रेकिंग न्यूज की तरह निश्चित रूप से शीरशक आकर शक हो लेकिन ध्यान रखिए कि क्या ये सारे जो मानदंड हैं मीडिया के समाचारों लिखने के उन मानदंडों पर खरा उतरता है या नहीं ये कौन देखेगा यह हमी तो देखेंगे तो आप ही तो प्रहरी हैं आप ही नागरिक हैं तो आपको यह देखना होगा हमें यह देखना होगा और जाहिर है हमें इसके लिए पत्र लिखना होगा इसके लिए सचेत रहना पड़ेगा इसके लिए लेक लिखना होगा कौन सी बातें हो रही हैं कौन सी सही हो रही हैं कौन सी ठीक है यह हमें देखते रहना पड़ेगा चल नहीं कोई भी खबर हमारे लिए महत्तपुण होगी गान्दी का जनन दिन या कोई भी जैसे मालीजे अमेड कर इन सब शेहनाई वादक बिसमिल्ला खां थे उन सब की इन सब लोगों पर आप हमारे लिए बहुत माइने रखते हैं उनका होना उनकी खबरों का होना बहुत वे अब जैसे खीक अगर आपको ध्यान हो तो एक खबर थी कि एक महिला जो कई सालों बाद मध्यपरदेश में मिली जो की रहने वाली महाराश्ट्र की थी तो ये भले ही बहुत महत्वपूल व्यक्ति नहीं हो सकती है लेकिन एक बुजर्ग महिला जो हमारे देश की है जिनका जीवन किसी एक दूसरे राजे में काफी समय तक भी था और दूसरे जाती धर्म के लोगों ने उसको संभाला उनको अपने पास रखा ये अपने आप में है यह महत्वपूल को बाकाइदा सभी अखबारों ने सभी चैनलों ने बाकाइदा अपना एक मुख्य ख़बर की तरह अब एक और महत्वपूल बात है अनोखापन अप देखते होंगे कि यासे कहा जाता है कि कुट्ते ने आदमी को काटा ये तो कोई खबर नहीं हुई, लेकिन आदमी ने कुट्टे को काटा, यह खबर हुई, तो एक जो उल्टी बात कोई अनोखापन हो, यह बहुत महत्यपुन हो जाता है, अब सवाल यह है कि कीवल अनोखापन नहीं, यहां में कई बातों की और ध्यान दे रही हूं, यह ध्यान रखिए कि कीवल अनोखापन महत्यपुन नहीं होगा, लेकिन अनोखापन महत्यपुन होता है, अब सवाल यह है कि इस तरह कि अगर कोई घटना हमारे आसपास होती है, कोई भी चीज, तो वो हम लोग रखें, लेकिन अब एक बार ध्यान दीजिएगा, हम अनोखापन की बात कर रहे थे खबरों में, तो बहुत से ऐसे खबर होते हैं, जो हमें अनोखे लगते हैं, और वो महत्यपुन हो सकते हैं, वो दूर तक लोगों को प्रभावित भी करते हैं, जैसे एक लड़की कई किलो मीटर साइकल चला करके अपने पिता को ले गई थी, हमने अमारे लिए अनोख होगी और किसी भी जनता की रुची होगी, अच्छा लगता है, लेकिन ऐसी भी अनोखी खबरें हमारे सामने आती हैं, जैसे कई सिरवाला बच्चा पैदा हुआ, तो कई सिरवाला जब बच्चा पैदा हुआ, तो हम उसको भी खबर बना सकते हैं, लेकिन हमारा ध्यान रह थे पाठक वर्ग भी कि पाठक वर्ग कौन होगा पाठक वर्ग की रुचियां क्या हैं कौन से लोग होने चाहिए उन्हीं के आधार पर हमारे खबरें लिखी जाती हैं जैसे अभी आज कल क्या हो रहा है कि पाठक वर्ग थोड़ा बदला है तो धीरे धीरे खास सवर से हमार खबरों को स्थान देना शुरू किया यानि आम आदमी उनसे खबरों से धीरे-धीरे भहिश्कृत होता रहा धीरे-धीरे गायब होता रहा क्योंकि एक तो उनकी आर्थिक स्थिति भी इतनी अच्छी नहीं होती है कि अखबार पढ़ सकें ना तो उनके पास इतना समय होता है तो हलाकि बहुत से लोग हिंदी अखबारों को या जो राजी के अखबार है राजी की भाशाओं में अखबार है उनको खुब पढ़ते हैं लेकिन फिर भी बहुत कम हद तक तो इसलिए वो हमारी सीमा हमारी उसमें नहीं रहा सवाल ये है कि हम सिर्फ इस नाते की पाठक उसके इतने से लोग हैं देखना ये है कि किसको प्रभावित करता है केवल अगर जो उचवर्ग मद्यमबर कितना है उससे कहीं ज़्यादा हमारे वो लोग हैं जिसे हम सरवहरा कहते हैं जिसे हम आम आत्मी कहते हैं तो वो उतनी बड़ी संख्या को प्रभावित करने वाली खबर क्यों ना हमारे लिए खबर बने थोड़े से लोगों को प्रभावित करने वाली खबर ही सिर्फ खबर क्यों बने इस पर जड़ा आप सोचिएगा आप चर्चा करिएगा और तब आप जान पाएंगे इस बात को चलिए अब अगली बात पर हम आजाते हैं कि नीतिगत धांचे को भी ध्यान रखने की जरूरत होती है और आचार संगिता जो कहती है आचार संगिता मीडिया के लिए भी है समाचारों के लिए भी है तो आचार संगिता को ध्यान रखना भी बहुत जरूरी हो जाता है और आज हमारे अखबार या हमारी मीडिया कितना इस पर ध् यह हमें देखने की जरूरत है तो आपसे मैं उम्मीद करती हूँ कि आप जब भी अकबार पढ़ें आप जब भी कोई समचार सुने या देखें इन बातों पर जरूर गवर करें इन बातों को देखें समझें कि क्या इन सारी बातों को एक बड़ी पाठक वर्क को ध्यान वे करके लिखा गया है या सिर्फ छोटे से पाठकबर को सवाल यह है कि कितनी दूर तक इसका प्रभावब जाएगा कितनी दूर तक यह प्रभावित करने वाला है अगर माल लीजिये जिसकी मेरी रूची हमारे राज्य की ख़बरों में है लेकिन रूची के बाद भी हमारे राजी को प्रभाविट करने वाली जो भी खबर होगी जैसे कोरोना का समय ही ले लिजिए तो कोरोना की खबर चाहे वो विदेशों से जुड़ी हुई है क्यों नहों वो खबर हमारे राजी पर असर करेगी इसलिए राजी की सीमा में रहते हुए भी राजी की दाइरे में रहते हुए भी हमारे लिए वो महत्पुर होगी अब सवाल यह है कि वो हमें कैस किस तरह प्रभावित करती है तो इन सारी बातों पर आप गौर करिए चर्चा करते रहे हम अगले भाग में आपसे फिर मिलेंगे झाल Mormon में आपसे उन से अक्षब से खोजया हमें आपसे डापनीज़ किस तरह बातों से तरह से बंडता भावित करता हिए hell beraber करता पता है इस helemaal यह है क को this day I sound